आप चाहे स्टूडेंट है या कोई प्रोफेशनल और अगर आप कन्फूजड है कि कौन सा ऐसा केरियर फिल्ड है जहां पर हाइस्ट पेंग सैलरी जॉब विद एरिया ओफ इंटरेस्ट एंड फिर्चरिस्टिक अप्रोच हो यानि कि जिसमें सैलरी भी अच्छी मिले और फ इंटरनाश्रल प्रेटफॉर्म्स की डेटा साइंटिस्ट आज के समय में 12 से 15 लाग रुपे पर एनम एवरिच सैलरी पैकेज ले रहे हैं वहीं अगर कोई डेटा साइंटिस्ट किसी विदेशी कंपनी के साथ काम करता है तो उसकी स्टार्टिंग सैलरी पैकेज 20 से 30 स्टार्मिंग, स्टैरिटेक्स, डेटा विजुलाइजेशन, डेटा रैंगलिंग, मशीन लर्निंग, लीनियर एलजेब्रा एंड कैल्किलिस, सॉफ्ट्वेर इंजिनियरिंग जैसे स्किल्स की ज़रूरत होती है जिन लोगों के पास कंप्यूटर साइंस, मैट्स, इलेक् को डेटा साइन्टेस्ट बनना है, तो आप शॉर्ट टर्म कोर्स जॉइन कर सकते हैं, कई युनिवर्सिटीज और डिस्टन्स लर्निंग प्रोग्राम ने ये सुविधा मिलती है जैसे जैसे आर्टिफिशल इंटलिजन्स की मांग बढ़ रही है, इसके एक्सपर्ट इससे जुड़े कानूनी सलहा का और टेक्निकल एक्सपर्ट्स की डिमांड भी तेजी से बढ़ी है अब बात करते हैं कि AI एक्सपर्ट्स काम क्या करते हैं तो आजकल एडुकेशन, इंजिनियरिंग, एग्रिकल्चर, राइटिंग, हेल्थ ऐसा कोई भी फिल्ड नहीं है जहां आर्टिफिशल इंटलिजन्स का काम नहीं हो Google Lab, Speech Recognition और Self-Driving Cars जैसी चीजों के लिए भी AI की मदद ली जाती है Simple Words में समझें तो ये एक Machine Learning Program होता है जिससे आप कोई भी काम ले सकते हैं इस फील्ड में Basic Skills की Requirement है Understanding of AI Fundamentals, जैसे Algorithm, Data Structures, Data Analysis, Machine Learning and Deep Learning वहीं Computer की थोड़ी जानकारी और Computer Science में BCA, MCA और Maths Expert इस फील्ड में अपना करियर बिना सकते हैं नमबर तीन, Modern Farming Agriculture का फील्ड Tech Pro हो रहा है ऐसे में Seeds Experts, Irrigation Experts, मौसम का पता लगाने वाले Data Analytics की Global Market में काफी मांग बढ़ी है इस रिपोर्ट को देखकर आप अंदासा लगा सकते हैं कि हमें Green Revolution 2.0 की जरूरत है जिसे हमारे Modern Farms ही ला सकते हैं Modern Farming टेक्निक काफी Specialized Skill है आज Vertical Farming, Hydroponic Farming जैसे काफी Advanced Scenario को Represent कर रही है अगर आपको Vertical और Hydroponic Farming के बारे में कुछ और जाना है तो See Positive के इस आर्टिकल को जरूर पढ़े हैं Highest Paying Salary Job के लिस्ट में चौथे नमबर पर आते हैं Wellness और Travel Experts Travel Tourism, Hospitality में इंडिया तेजी से ग्रोव कर रहा है भारत का ये सेक्टर 2020 में 75 बिलियन डॉलर तक था जो 2027 में 125 बिलियन डॉलर तक पहुँचेगा Domestic Tourism का भी तेजी से ग्रोव करना एक बजा है अब लोग देश में ही नई नई जगां को एक्स्प्लोव कर रहे हैं ब्लॉग लिख रहे हैं फोटोग्राफिक कर रहे हैं ऐसे में इन सेक्टर्स में होटेल्स, हॉस्पिटैलिटी स्टाफ, वेलनेस केर एक्सपर्ट्स और गाइड जैसे तमाम लोगों की मांग तेजी से बढ़ी है होटल मैनेजर के बारे में तो आपने सुना ही होगा पर क्या आप कुल्चरल लाइजन ओफिसर, वेलनेस कोडिनेटर, सिस्टेनेबिलिटी मैनेजर, फूड और विवरिज डिरेक्टर जैसे नए जॉब्स के बारे में जानते हैं दरसल ये प्रोफेशन्स काफी तेजी से उभर रहे हैं त्री और फाइफ स्टार होटेल्स इन प्रोफेशनल्स को सालाना पंदरा से बीस लाख रुपे की सैलरी के पैकेज पर हायर करते हैं इसमें वो सारे स्किल्ड लोग आते हैं जो किसी भी कंटेन्ट को यूनीक बनाते हैं ये नौकरी के अलावा इंटर्पेनर भी बन सकते हैं आज दुनिया की बड़े-बड़े ब्रैंड्स सोचल मीडिया में मौझूद हैं इन्हें अपने ब्रैंड्स के लिए अट्रक्टिव कंटेन्ट की ज़रुरत होती है तो अगर मार्केट में स्टैंड आउट करना है तो आपको सबसे अच्छा कंटेन्ट बनाना है पैसे आपको आपकी काबलियत के हिसाब से मिल ही जाएंगे इसके साथ ही इस फील्ड में सबसे ज़्यादा आजकल वीडियो एडिटर्स, ट्रांसलेटर्स और वॉइसलोवर आर्टिस्ट कमा रहे है एक रिपोर्ट के मताबिक इन्हें यूएस की बड़ी कंपनियां एक सो पचास लाख यूएस डॉलर्स तक की भी सैलरी दे रही है नमबर छे के अगर बात करें तो हैकिंग एक्सपर्ट्स सबसे इन डिवांड जॉब के रूब में हैकिंग ट्रेंड में है अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम आपको हैकिंग क्यों करवाना चाते हैं पर ये सच है कि हैकिंग करने वालों की मांग फ्यूचर में सबसे ज़ादा होगी हम अच्छे हैकिंग करने वालों की बात कर रहे हैं यानि कि हैकिंग करने वालों को पकड़ने की जिसे ethical hacking कहते हैं आज इंडिया और global market में इनकी काफी demand है ऐसा इसलिए क्योंकि हर बड़ी company, bank, media firm, law या school सभी जगर लोगों को अपने data को सुरक्षित रखता है ऐसे में जरूरत परती है उन experts की जो cyber सुरक्षा देने में माहिर हो आपने कभी न कभी ये ज़रूर सुना होगा कि एक युवा को bug खोजने के लिए Google में कई डॉलर्स दिये तो वो क्या है ये bug? Bug खोजने का काम भी ethical hackers ही करते हैं दरसल जब कोई बड़ी company, कोई program launch करती है तो उसमें experts बग खोजते हैं किसी भी field में best होना पढ़ता है हमारा ये वीडियो न सिर्फ यूद के लिए है बनकी साथ तो नए professions के बारे में सोचें और बहतर करने के लिए संभावनाओं की तलाश में हमेशा रहें क्योंकि आने वाली पीधी को tech pro होकर काम करना होगा वीडियो लाइक शेर जरू करें